डियर फ्रेंड, एक बार फिर से मैं आप लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel visiontechhub में। और देर नहीं करते हैं, शुरू करते हैं आज की वीडियो को। आज के वीडियो को शुरू करने से पहले आज के वीडियो के टॉपिक को हम जान लेते हैं कि आज के वीडियोस में हम सीखने क्या वाले हैं। तो आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं, यहाँ आप देख सकते हैं आप लोगों के सामने माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में मैंने कुछ डेटा बनाया हुआ है जो आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। यहाँ आप देख सकते हैं मेरे सामने कुछ स्टूडेंट के नेम हैं और उसके आगे जो है इनके कोर्सेज आपको दिखाई दे रहे हैं। आप देख सकते हैं इस तरह से इनके कोर्सेज आपको दिखाई दे रहे हैं। अगर यहाँ मैं मान के चलिए कि अगर सीट टू पर हूँ, सीट थ्री पर हूँ या किसी भी सीट पर हूँ और मुझे डायरेक्ट अगर इन डेटा पर जाना हो तो मैं किस तरीके से जा सकता हूँ, आज के वीडियोज़ में हम ये जानने वाले हैं। ये मैंने आप लोगों को सिर्फ एक सैंपल बनाकर बताया हुआ है। आप यहाँ पर जो मैं चीज़ें बता रहा हूँ इसका यूज़ आप अलग-अलग जगह पे कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल के लिए आप मान के चलिए कि यहाँ पर मैं एक चीज़ और भी ऐड कर सकता हूँ। अगर हमें फ़ी का, अगर हम फीस ले रहे हैं स्टूडेंट से तो उनका फ़ीस का भी हम डेटा बना सकते हैं। अब आप कहाँ यूज कर सकते हैं, आप जैसे मान लीजिए अगर किसी गाड़ी के शोरूम में काम कर रहे हैं तो गाड़ी के शोरूम में आप उनके भी डिटेल्स आप बना सकते हैं। अलग-अलग गाड़ी के अलग-अलग कंपनी की गाड़ियाँ होती है और अलग-अलग उनके मॉडल नंबर होते हैं। आप उनके अलग-अलग गाड़ियों के जो है स्पेसिफिकेशन के हिसाब से आप उनके डेटा को बना सकते हैं और डायरेक्टली उस डेटा पर जंप करके जा सकते हैं। तो आप कैसे जाएंगे और कैसे उसको यूज़ करेंगे, आज के वीडियो का ये टॉपिक होने वाला है। तो आप यहाँ देख सकते हैं मैंने ADCA के लिए यहाँ पर डेटा बनाया हुआ है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, देखिए बहुत इजी होता है लेकिन इसकी जानकारी होनी बहुत ज़रूरी होती है। अगर हमें पता नहीं है कि हम एक्सेल में किस कमांड को किस तरीके से यूज़ करते हैं तो फिर हमें प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। एक्सेल में बहुत सारे ऐसे यूजेज हैं, मैंने बहुत सारे फार्मूले ऑलरेडी बनाकर आप लोगों को वीडियोस में मैंने दिए हुए हैं। आप चाहें तो जाकर मेरे प्लेलिस्ट में आप देख भी सकते हैं उसको। और आज हम जो है यहाँ पर आगे धीरे-धीरे हम बहुत सारी चीज़ों को सीखेंगे जो स्पेशली वर्क में आते हैं, जिन चीज़ों पे हम काम करते हैं ऑफिस में या कहीं पर हम काम करते हैं तो हमें उन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। तो उन चीज़ों के लिए हम कैसे यूज़ करेंगे उन चीज़ों के बारे में हम सीखेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर, जैसे आप देख सकते हैं ADCA है। ADCA के लिए अगर हम चाहते हैं कि हम डायरेक्टली यहाँ पर जंप करके जा सके तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम इसको करेंगे सेलेक्ट इस तरीके से। और यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पर namebox दिखाई देता है, इसको namebox बोलते हैं। यहाँ पर ये ऑफिस 2007 है, ये 2010, 13 और 16 में भी यूज़ कर सकते हैं आप इसको। और यहाँ पर मैं क्या कर लेता हूँ, namebox पर करता हूँ क्लिक और यहाँ पर मैं टाइप कर देता हूँ ADCA। ADCA type करने के बाद आप इंटर कर दीजिएगा तो ये आपने जो डेटा बनाया हुआ है ADCA के नाम से ये जो है namebox में सेव हो जाता है। आप इसके बाद क्या करिए, इसको सेलेक्ट करिए, नेक्स्ट को, DCA को, फिर यहाँ पे आप क्लिक करिए और यहाँ पे आप DCA के नाम से इसको आप बना दीजिए।
इसी तरीके से आप जो है यहाँ पर जाइए और इसको भी करिए यहाँ से सिलेक्ट, और इसके बाद यहाँ पर ये हमारा ट्रिपल सी का है और मैं यहाँ पे इसको ट्रिपल सी के नाम से इसको बना देता हूँ। इस तरीके से मेरे पास तीन तरह के डेटा हैं, तीन तरह के कोर्सेज के अलग अलग कोर्सेज और भी हैं बहुत सारे जिनके आप डेटा बना सकते हैं। मैंने एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर आप लोगों को ये तीन डेटा बनाया हुआ है, आप अपने हिसाब से जितना चाहे उतना क्रिएट कर सकते हैं। इसके बाद हमें करना क्या है, अगर हम मान लीजिए किसी दूसरे सीट में या कहीं भी हैं तो अगर हम डायरेक्टली उस सीट पर जंप करना चाहते हैं या उस स्पेसिफिक डेटा पर जाना चाहते हैं तो हम कैसे जाएंगे। जैसे मान के चलिए हम सीट टू पर आ गए हैं, यहाँ पर कुछ अलग डेटा बना हुआ है। फिलहाल मैं यहाँ से डायरेक्टली मैं अपने एडीसीए कोर्स में जो स्टूडेंट हमारे इनरोल कराए हैं उनके डेटा को मैं देखना चाहता हूँ, तो मुझे कैसे जा सकता हूँ मैं वहाँ पे। उसके लिए हमें करना होगा कंट्रोल के साथ जी बटन आप प्रेस कर सकते हैं, गो टू बट जिसको बोलते हैं, या अदरवाइज आप जानते हैं फाइंड एंड सेलेक्ट ऑप्शन में आपको एक ऑप्शन मिलता है गो टू। आप गो टू पर भी क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने ये पूरी की पूरी डेटा बनकर आ गई है। तो ये क्या होता है, ये बहुत होता है आसान, लेकिन चीज़ें अगर हमें पता नहीं है तो ये हमें टफ लगती हैं। तो आगे हम आप लोगों को अमेजन, फ्लिपकार्ट या अदरवाइज जो भी अगर किसी कंपनी में आप जॉब कर रहे हैं तो उनके डेटा को हम किस तरीके से जो है मैनेज करते हैं या कैसे हम उनको देखते हैं, कैसे अगर हम जॉब कर रहे हैं तो उसको हम कैसे यूज़ करते हैं, तो उनके बारे में भी मैं आप लोगों को आगे बताऊंगा। फिलहाल यहाँ पर मैं क्या कर लेता हूँ, जैसे मुझे एडीसीए स्टूडेंट को अगर दे, देखना है यहाँ पर, तो हमने क्या किया, एडीसीए पर जैसे ही क्लिक किया और यहाँ पर ओके पर जैसे ही क्लिक किया तो आप देख सकते हैं एडीसीए स्टूडेंट यहाँ पर हैं आपके, जंप करके वो डेटा चलाता है। ऐसे ही अगर आप यहाँ पर भी चाहें तो कंट्रोल के साथ जी बटन प्रेस करने के बाद अगर आप चाहते हैं डीसीए स्टूडेंट को देखना तो आप यहाँ क्लिक करिए और ओके करिए। आप देख सकते हैं ये आपके डीसीए पर लेके चलाता है। इसी तरीके से अगर आपको ट्रिपल सी पे भी जाना हो तो आप ट्रिपल सी पर भी यहाँ क्लिक करके आप यहाँ से ओके कर सकते हैं। तो ये ट्रिपल सी वाले पर जंप करके लेकर आ जाता है, ये आपको सेलेक्ट करके पूरा यहाँ पर डेटा आपको दिखाई देता है। इस तरीके से अगर आप चाहें तो namebox का यूज़ करके आप goto कमांड के माध्यम से आप किसी भी अपने बनाए गए डेटा पर डायरेक्ट जंप करके जा सकते हैं। वीडियो लंबी ना हो इसके लिए मैं छोटे-छोटे वीडियोस में आप लोगों को जो यूज़ में आने वाले कमांड हैं या फार्मूला है मैं स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को पढ़ाऊंगा। अगर आप excel सीखने में इंटरेस्टेड हैं या आप लोगों को कोई प्रॉब्लम होती है तो आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आगे अगर आप फ्रेंडशिप सर्कल में किसी को कोई प्रॉब्लम होती है, जॉब कर रहा हो, अगर कहीं किसी को प्रॉब्लम हो इस तरह के वर्क में, तो आप उनको भी ये वीडियो शेयर कर सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद गाइस।